जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, आज बात करेंगे Jharkhand की, भारतीय जनता पार्टी की और कुड़मी समुदाय की। पिछले दिनों यानी 15 नवंबर को Jharkhand के स्थापना दिवस पर और भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi Jharkhand आए थे। धरती आबा बिरसा मुंडा के गांव गए उलिहातू, भव्य आयोजन वहां हुआ। खूंटी में एक बड़ी सभा भी हुई। प्रधानमंत्री Modi आदिवासियों के लिए हजारों करोड़ की कई योजनाओं की घोषणा कर गए। देश के आदिवासियों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत, धरोहर और राष्ट्र निर्माण में उनके योगदान को याद करने के लिए पिछले साल से केंद्र सरकार ने धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की जन्म जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया था। तो पिछले साल से ही देश भर में 15 नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। Jharkhand में आदिवासियों की आबादी दोस्तों 26% है, लेकिन Jharkhand एक आदिवासी बहुल राज्य माना जाता है। लेकिन इसके साथ ही Jharkhand में एक और समुदाय है जो आदिवासी होने का दावा करता है। यह समुदाय है कुड़मी समुदाय। Jharkhand में कुड़मी समुदाय की आबादी करीब करीब 16% के आसपास है। कुड़मी राजनीतिक और सामाजिक तौर पर काफी ताकतवर हैं। कुड़मी आंदोलन के नेताओं का कहना है कि साल 1931 तक कुड़मी आदिवासियों की सूची में शामिल थे, तो आबादी के लिहाज से देखें तो कुड़मी समुदाय आदिवासियों के बाद Jharkhand का दूसरा सबसे बड़ा समुदाय है और यह एक बड़ा ताकतवर समुदाय है, बड़ा वोट बैंक भी है। लेकिन अंतर यह है कि आदिवासी जहां विभिन्न ट्राइब्स में, जनजातियों में बटे हैं, जैसे संथाल, मुंडा, उरांव हो और दूसरी कई अन्य जनजातियां हैं, वहीं कुड़मियों में सामाजिक एकता की भावना बहुत प्रबल है। राजनीतिक रूप से कुड़मी भले ही अलग-अलग पार्टियों का समर्थन करते हों, लेकिन सामाजिक रूप से वे अपने समाज का, अपने समाज के बड़ों का और समाज के नेताओं का बड़ा सम्मान करते हैं, बड़ी उनकी बात सुनते हैं। कुड़मियों का एक बड़ा वर्ग भाजपा का भी वोटर है, लेकिन जिस तरह से Jharkhand मुक्ति मोर्चा में बड़े कुड़मी नेता हुए, विनोद बिहारी महतो से लेकर निर्मल महतो, उनके भाई सुधीर महतो, टेकलाल महतो, शिवा महतो, मथुरा महतो और जगन्नाथ महतो जैसे बड़े नेताओं की सरपरस्ती Jharkhand मुक्ति मोर्चा को मिली।
कांग्रेस में भी अभी केशव महतो कमलेश हैं, शायद अभी Jharkhand कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हैं। आजसू तो महतो लोगों की ही पार्टी मानी जाती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में दोस्तों कोई बड़ा कुड़मी नेता नहीं है। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष Babulal marandi को कार्यभार संभाले हुए पांचवा महीना चल रहा है। चार जुलाई को उनके प्रदेश अध्यक्ष बनने की घोषणा हुई थी, लेकिन अभी तक वे अपनी कार्य समिति और संगठन के पदाधिकारियों की घोषणा नहीं कर सके हैं। हर महीने बस अटकलें ही लगती हैं कि अब हो जाएगी, अब हो जाएगी, लेकिन घोषणा होती नहीं है। वैसे पूर्व अध्यक्ष दीपक प्रकाश की टीम में भी किसी कुड़मी नेता को बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई थी। कभी भाजपा में रामटहल चौधरी और शैलेंद्र महतो जैसे बड़े कुड़मी नेता हुआ करते थे, लेकिन बाद के दिनों में भारतीय जनता पार्टी में कुड़मी नेताओं का ऐसा अकाल पड़ा कि 2014 में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक, बहरागोड़ा के विधायक विद्युत वरण महतो को भारतीय जनता पार्टी में लाकर उनको जमशेदपुर से लोकसभा का टिकट देना पड़ा। फिलहाल BJP के पास कुड़मी नेता के नाम पर विद्युत वरण महतो ही हैं, लेकिन वे कुड़मी समुदाय से आने के कारण सांसद बने हैं। विद्युत महतो कुड़मी समुदाय की नुमाइंदगी नहीं करते। वैसे ही इंद्रजीत महतो सिंदरी से विधायक हैं, लेकिन वे कुड़मी समाज को भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में नहीं मोड़ सकते। वे उस जाति से आते हैं, इसलिए उनको टिकट मिला है। और ऐसे समय में दोस्तों, जब कुड़मी को Adivasi status दिए जाने की मांग तेज हो रही है और हर राजनीतिक दल अपने चुनावी लाभ के लिए उनकी मांग के पक्ष में सहानुभूति दिखा रहा है, कुड़मी नेताओं को यह उम्मीद थी कि Modi सरकार उनकी मांग को लेकर सहानुभूति का रवैया दिखाएगी, लेकिन पिछले दिनों जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने बिल्कुल साफ कर दिया कि केंद्र के पास कुड़मियों को आदिवासी दर्जा देने संबंधी कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है और अभी यह राज्य सरकार के यानी हेमंत सोरेन सरकार के कंसिडरेशन का मामला है। मुंडा ने ऐसा कहकर इस मांग का ठीकरा हेमंत सोरेन सरकार पर फोड़ने की कोशिश जरूर की, लेकिन कुड़मी समुदाय भाजपा से कुछ खास प्रसन्न होने वाला है ऐसा लगता नहीं है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी में जितने भी कुड़मी नेता या कार्यकर्ता हैं, वे भी अब दबी जुबान इस बात की चर्चा करने लगे हैं कि यहाँ उनको वह मान सम्मान नहीं मिल रहा है जिसके वे हकदार हैं। छब्बीस फीसदी आदिवासी जो Jharkhand में हैं, इनमें धर्मांतरित होकर ईसाई बन चुके आदिवासी भी शामिल हैं और जिनका ज्यादातर वोट जेएमएम के पास है। एक बड़ा हिस्सा कांग्रेस को भी मिलता रहा है।
उनकी बात तो भारतीय जनता पार्टी जोर शोर से कर रही है, आदिवासियों को अपने पाले में लाने की कोशिश कर रही है, संगठन में उनको बड़े पद दिए जाते हैं, लेकिन 16 प्रतिशत कुर्मियों की पूरी तरह अनदेखी की जाती रही है। कुर्मी नेता अब इसको अपना और अपने समाज का अपमान बता रहे हैं और सवाल यह भी पूछ रहे हैं कि आखिर यह अपमान कब तक बर्दाश्त किया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी समर्थक कुर्मी यह भी पूछ रहे हैं कि 26 फीसदी आबादी वाले आदिवासी समाज से भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश अध्यक्ष बना दिया और 12 फीसदी दलित आबादी को नेता प्रतिपक्ष का पद मिला, लेकिन 16 फीसदी कुर्मी आबादी को क्या मिला? सचेतक पद का झुंझुना। भाजपा के मुख्य सचेतक विरंची नारायण हैं, पहले से अनंत ओझा सचेतक हैं। ऐसे में जयप्रकाश भाई पटेल को सचेतक का पद देकर कुर्मी समुदाय पर कौन सा बड़ा एहसान भारतीय जनता पार्टी ने कर दिया है? अब ऐसे सवाल लोग पूछने लगे हैं। ऐसे में कुर्मियों का भाजपा से मोह भंग हो रहा है तो कोई अचरज की बात नहीं है। वैसे भी कुर्मियों की नई पीढ़ी यानी युवा वर्ग जयराम महतो के पीछे दीवाना हुआ पड़ा है। ज्यादातर पढ़े लिखे कुर्मी युवा जयराम महतो की पार्टी Jharkhand भाषा खतियान संघर्ष समिति यानी जेबीकेएसएस से जुड़ गए हैं। ऐसे में BJP अगर कुर्मी समुदाय के साथ ऐसा ही सुलूक करती रहेगी जैसा अभी हो रहा है, तो आने वाले दिनों में उसे एक बड़े समर्थक वर्ग से कहीं हाथ न धोना पड़ जाए। यह खतरा अब भारतीय जनता पार्टी के सामने नजर आ रहा है। दूसरी बात यह कि भारतीय जनता पार्टी अगर यह सोच रही है कि वह अपने सहयोगी दल आजसू पार्टी के सहारे कुर्मी वोटों को साध लेगी, तो यह भी उतना आसान नहीं होने वाला है दोस्तों। 2014 के विधानसभा चुनाव में पहली बार आजसू के साथ BJP का प्री पोल यानी चुनाव पूर्व अलायंस हुआ था। इसके पहले दोनों दल साथ मिलकर सरकार जरूर बनाते रहे थे, लेकिन गठबंधन बनाकर चुनाव पहली बार दोनों ने 2014 में ही लड़ा था। भारतीय जनता पार्टी की ओर से राजनाथ सिंह और अर्जुन मुंडा और आजसू पार्टी के सुप्रीमो Sudesh Mahto के कारण यह गठबंधन हो सका था या समझौता हो सका था। 2014 के विधानसभा चुनाव में आजसू ने 8 सीटों पर चुनाव लड़ा था, जिसमें वह 5 सीटें जीतने में सफल रही थी। भारतीय जनता पार्टी ने 72 सीटों पर चुनाव लड़ा था और 37 सीटें जीती थी, यानी आधी सीटें लगभग वो जीत पाई थी। 2014 के अलावा जितने भी चुनाव हुए सब में भाजपा और आजसू ने अलग-अलग किस्मत आजमाई। 2005 के विधानसभा चुनाव में BJP तिरसठ सीटों पर लड़ी थी और 30 सीटें जीती थी, जबकि आजसू 40 सीटों पर लड़ा था और 2 सीटें जीत पाया था। 2009 के विधानसभा चुनाव में BJP ने 67 यानी सड़सठ सीटों पर चुनाव लड़ा और 18 सीटें ही जीत पाई। आजसू चौवन सीटों पर चुनाव लड़ा था और 5 सीटें ही जीत सका था।
2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने समझौता किया आजसू के साथ, आजसू को गिरिडीह सीट दी और वहां से आजसू के चंद्रप्रकाश चौधरी चुनाव जीतकर सांसद बन गए। लेकिन 2019 के विधानसभा चुनाव में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास के अड़ियल रवैये के कारण यह समझौता फिर टूट गया और 2019 के विधानसभा चुनाव में फिर भाजपा और आजसू अलग-अलग लड़े। भाजपा सिर्फ 25 सीटें ला पाई और आजसू को सिर्फ दो सीटों पर जीत मिली। अब एक बार फिर शायद 2024 के चुनाव में भाजपा और आजसू का समझौता हो जाए, लेकिन 2014 का परिणाम यह बताता है कि अच्छी से अच्छी परिस्थिति में, अनुकूल से अनुकूल माहौल में भी भाजपा सैंतीस सीटों से ऊपर अब तक नहीं जा सकी है और आजसू पांच सीटों से ज्यादा नहीं ला पाया है। इसलिए आजसू के सहारे कुड़मी वोटों को अपने खेमे में मान लेना बुद्धिमानी नहीं कही जाएगी। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी को अगर कुड़मी समाज में अपनी पैठ बनानी है और इसे वोटों के बहुमत में तब्दील करना है तो उसे कुड़मी नेताओं को तरजीह देनी होगी, महत्वपूर्ण पद और जिम्मेदारी उनको सौंपनी होगी और यह काम प्रदेश से लेकर जिला स्तर तक करना होगा। खासकर कोल्हान और कोयलांचल में कुड़मियों को पंचायत से लेकर जिला स्तर तक सम्मान देना होगा। संगठन और टिकट के बंटवारे में उनके समाज को सम्मानजनक प्रतिनिधित्व देना होगा, तभी यह समाज भाजपा के साथ जुड़ सकता है। इससे भाजपा को भी दो तरफा फायदा होगा। कुड़मी बहुल सामान्य सीटों के अलावा कोल्हान की ज्यादातर सीटों पर कुड़मी मतदाता उम्मीदवारों की हार जीत में निर्णायक भूमिका निभाते हैं। फिलहाल कोल्हान में भाजपा का स्कोर शून्य है, यानी जीरो है। भाजपा को अगर इसे दहाई अंकों तक ले जाना है तो जल्दी ही उसे कोई कदम उठाना होगा। Modi जी Jharkhand आकर आदिवासियों को तो लुभा गए, लेकिन कुड़मियों के सामने फिलहाल आदिवासी दर्जे का अंतहीन इंतजार बाकी है और उन्हें प्रतीक्षा है भाजपा में सम्मान मिलने की। बीतता हुआ समय, बीतता हुआ हर लम्हा उनके आक्रोश को बढ़ा रहा है, लेकिन सवाल है कि क्या भाजपा में भी इन बातों पर कोई सीरियसली चर्चा हो रही है? कोई क्या इस बारे में सोच रहा है? दोस्तों, आप क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।